पपीता एक ऐसा फल है जो सर्दियों में सबसे ज़्यादा फ़ायदा करता है। सर्दियों में इसका सेवन करने से विटामिन सी मिलता है, जिससे इम्यून सिस्टम मज़बूत होता है। पपीते में मौजूद मैग्नीशियम और पोटेशियम से शरीर को एनर्जी मिलती है। पपीता खाने से पाचन तंत्र में सुधार होता है और इसमें vitamin A A vitamin C के साथ अन्य ऑक्सी ऑक्सीडेट्स भी होते हैं, जो त्वचा को स्वस्थ बनाने में मदद करते हैं। सर्दियों में कई लोग वज़न बढ़ने से परेशान रहते हैं। ऐसे में पपीते के सेवन से वज़न को नियंत्रित किया जा सकता है। इसमें कम कैलोरी और ज़्यादा फाइबर होता है, जिससे भूख कम लगती है और वज़न नियंत्रण में मदद मिलती है। पपीता खाने का सबसे सही समय सुबह का है। आप नाश्ते में पपीते का सेवन कर सकते हैं। नाश्ते में जब भी आप पपीता खाएँ तो ध्यान रखें इसके साथ किसी अन्य आहार, खासकर दूध और दही को शामिल न करें। रात के समय पपीते का सेवन वात रोग को बढ़ा सकता है। सबसे अच्छा है कि आप पपीता दिन के समय ही खाएँ। ध्यान रखें कि इसका सेवन सीमित मात्रा में ही करें। कच्चे विशेषज्ञ कहते हैं, कच्चे पपीते को सब्ज़ी, रायता और हलवा आदि आदि में यूज़ कर सकते हैं। खाना सेहत के लिए लाभप्रद होता है। पका पपीता लिवर के लिए फ़ायदेमंद है, साथ ही त्वचा रोग में हितकर है। पपीते के पत्ते का रस रक्त कणिकाओं को बढ़ाने में सहायक होता है। इसलिए हम सर्दियों में हमें पपीता खाने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, हम इसका लाभ ले सकते हैं। लेकिन बस ये ध्यान रखना चाहिए पपीता खाने से पहले कि कोई भी टाइम सही समय पे खाएँ, ये नहीं है कि हर हर टाइम खाते रहें।